Hello friends, Pragya's kitchen में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे किचन में साउथ इंडियन रेसिपी तैयार होने वाली है, वो भी एकदम फूली फूली और रुई जैसी सॉफ्ट बनने वाली है। बहुत ही इजी है और इंस्टेंट तैयार करेंगे, तो आप हमारे साथ अंत तक जुड़े रहें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुरू करते हैं। मैंने एक बर्तन लिया है और ये दो कप सूजी ले रही हूँ। आप बारीक या मोटी कोई भी सूजी ले सकते हैं। और मैं यहाँ पर ये बटर मिल्क छाछ ले रही हूँ जो कि दो कप है। मेरे पास मोली छाछ है, अगर आपके पास खट्टी है तो आप एक कप ही लें, और अगर दही है तो हाफ कप दही मत कर इसमें डालें और पानी की क्वांटिटी आप बढ़ा दें। मैंने यहाँ पर ये दो कप छाछ ली है और इसी के साथ ये मिक्स करके और हाफ कप इसमें पानी मिक्स करके अब अपने को इसको ढककर रखना है। गर्मी है तो इसको ऐसे ही छोड़ दें और सर्दी है तो गर्म प्लेस पर चार पाँच घंटे के लिए रखें। मैंने तीन घंटे इसको रखा। देख सकते हैं बहुत ही अच्छा बैटर फूल कर तैयार हुआ है, बिना इनो बिना सोडे के बहुत ही अच्छा बैटर तैयार हो चुका है। अब इसको मैं एक दूसरे बर्तन में ले लेती हूँ। अभी इसकी कंसिस्टेंसी काफ़ी थिक है तो अपने को इसमें पानी मिलाना होगा। अभी मैं इसमें वन फोर्थ कप पानी डाल रही हूँ। आप थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर ही बैटर तैयार करें, क्योंकि सूजी की क्वालिटी पे डिपेंड करता है कि कितने पानी की ज़रूरत है। तो अभी भी मेरे ये बैटर काफ़ी थिक लग रहा है। अभी मैं इसके अंदर वन फोर्थ कप पानी और डाल रही हूँ, क्योंकि कंसिस्टेंसी काफ़ी थिक लग रही है। आप थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर ही बैटर तैयार करें। कंसिस्टेंसी आप अच्छे से चेक कर लें कैसी कंसिस्टेंसी अपने को चाहिए। मैंने चम्मच से अच्छे से हिलाकर पानी मिक्स कर लिया है। अब अपने बैटर की कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है। टोटल अपने इसके अंदर एक कप लगभग पानी लगा और अब अपन इसका तड़का तैयार कर लेते हैं। आप चाहे तो डालें, वरना आप ऐसे भी इडली तैयार कर सकते हैं। मैंने एक तड़का पैन लिया है और इसके अंदर हाफ टी स्पून जितना ऑयल डाल रही हूँ। ऑयल को गर्म होने देते हैं। ये ऑयल अपना गर्म हो चुका है। अब मैं इसके अंदर वन टीस्पून जितनी ये राई डाल रही हूँ और इसी के साथ ये वन टीस्पून जितना ये उड़द का मोगर डाल रही हूँ। अपनी राई अच्छे से तड़क गई और मोगर भी हल्का सा ब्राउन हो चुका है। गैस की फ्लेम अपन ऑफ करते हैं। तैयार बैटर में ये तड़का डाल देते हैं। साउथ इंडियन रेसिपीज़ में उड़द के मोगर का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। मैंने यहाँ पर राई और उड़द ही तड़के में इस्तेमाल किया। आप चाहें तो हरी मिर्च और धनिया भी इसके अंदर मिक्स कर सकते हैं। मेरे चैनल पर तीन कलर की इडली की रेसिपीज़ भी है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप वहाँ जाके ज़रूर से चेक करें। और ये बैटर देख सकते हैं अच्छे से तैयार है। अभी अपन ने इसके अंदर नमक मिक्स नहीं करा है। जब आप इडली तैयार करें तभी नमक इसमें डालें, वरना क्या होगा, आप नमक पहले डाल के रख देंगे तो बैटर खट्टा हो जाएगा, तो ज़्यादा खट्टी इडली भी अच्छी नहीं लगती है। अब मैं इसके अंदर वन टीस्पून और वन फोर टी स्पून नमक डाल रही हूँ। मेरे यहाँ पर ये सेंधा नमक है तो सवा चम्मच डाला है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालें। नमक को भी अच्छे से अपन मिक्स कर लेते हैं। और अगर आप बैटर स्टोर करते हैं तो इसको फ्रीज़ में रखें। इडली तैयार करने के लिए मैंने ये इडली का कुकर लिया, इसके अंदर दो ग्लास पानी गर्म करने रख दी है और ढक्कन लगा कर इसको बॉईल आने देते हैं। और इडली का संचा है, इसको ऑयल या घी से ग्रीस कर लेते हैं। और ये मैंने ग्रीस कर लिया है। अब जो तैयार बैटर है इसके अंदर फिल कर देते हैं। इस बैटर से आप हांडवा भी तैयार कर सकते हैं, बस उसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी थिक रखनी होती है। और मैंने ये संचे में इडली का बैटर डाल दिया है और संचे को देख सकते हैं जिधर इडली है और उस साइड में छेद, एक तरफ छेद एक तरफ इडली, इस तरीके से जमाया है मैंने ताकि अपनी इडली अच्छे से स्टीम हो। और साइड बाय साइड अपने पानी में भी उबाल आ चुका है और संचा अपन इसमें स्टीम होने के लिए रखते हैं। फाइव टू सेवन मिनट के लिए ढककर हाई फ्लेम पर स्टीम करें और पाँच मिनट बाद अपनी इडली देख सकते बहुत ही अच्छी इडली बनकर तैयार हुई है, बिना इनो और बिना सोडे के इतनी अच्छी इडली फूल कर तैयार हुई है। चेक कर लें, चाकू डाल के देखा एकदम क्लीन आ रहा है, मतलब अपनी इडली परफेक्टली स्टीम हो चुकी है। और मैंने संचे को बाहर निकाल लिया है। अभी ये बहुत गर्म है तो इसको अपन अलग-अलग कर लेते हैं। और मैंने इसको अलग-अलग कर लिया है। इडली को बाहर निकालने से पहले इसको हल्का सा घी या तेल से आप ग्रीस कर लें ताकि इडली इजीली अपन निकाल सकें। और बहुत ही अच्छी इडली तैयार हुई है, देख सकते हैं बहुत ही अच्छी जाली और एकदम रुई जैसी सॉफ्ट बनकर तैयार हुई है। आप इस तरीके से इडली तैयार करेंगे तो आपकी इडली भी एकदम फुली फुली और सॉफ्ट तैयार होगी। अब अपन इसको सर्व करते हैं। इडली के साथ कोकोनट की चटनी आपको अगर चाहिए तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, हमारे चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है। एक इडली मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि अंदर इसकी जाली और कितनी सॉफ्ट तैयार हुई है ये इडली, देख सकते हैं बहुत ही सॉफ्ट एकदम रुई जैसी दिख रही है।
इसके साथ अपने को sambar चाहिए। तो इडली तो अपन ने सर्व कर ली है, तो अब अपन sambar की तैयारी करते हैं। वैसे तो आप इडली को चटनी के साथ भी खा सकते हैं, बट आज अपन इसके साथ sambar तैयार करने वाले हैं। तो अभी वीडियो ख़त्म नहीं हुआ, तो आप हमारे साथ जुड़े रहें। मैंने यहाँ पर ये वन फोर्थ कप तुअर की दाल ली है। इस तरीके की ये पीली दाल आती है, मार्केट में बहुत इजीली मिल जाती है तुअर की दाल के नाप से। इसी से sambar तैयार किया जाता है। तो अभी अपन इसको एक कप पानी डालकर भिगो देते हैं। मैंने इसको सोक करने रखा है, नॉर्मल पानी है। और अपने को sambar के लिए इमली चाहिए, तो मैंने यहाँ पर ये दो तीन इमली के कट्टे लिए हैं और इसको अभी अपन गर्म पानी में भिगो देते हैं ताकि ये जल्दी से भीग जाए। अगर आपके पास समय है तो इसको आप पहले भी ठंडे पानी में भिगो कर रखेंगे तो भी ये अच्छे से भीग जाती है। मैं अभी यहाँ पर इसको भिगोने के लिए हाफ कप जितना गर्म पानी ले रही हूँ और इसको अपन ढककर भीगने देते हैं। और अब अपन वापस दाल की तरफ चलते हैं। दाल को भीगे हुए भी 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। अब अपने को इसको अच्छे से वॉश करना है क्योंकि इसके ऊपर पॉलिश होती है। अगर आपके पास बिना पॉलिश की दाल है तो ज़्यादा मेहनत नहीं लगेगी। देख सकते कितना गंदा पानी निकला। मैंने इसको दो पानी से अच्छे से वॉश कर लिया। देख सकते अच्छे से ये भीग चुकी है और उसको बॉईल करने के लिए मैंने कुकर में डाल लिया है। दाल को उबालना है तो इसके अंदर मैं वन एंड हाफ कप पानी डाल रही हूँ। अब इसके अंदर कुछ मसाले डाल देते हैं ताकि दाल का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। तो वन एट टी स्पून जितना मैंने यहाँ पर ये हल्दी पाउडर लिया है। इसी के साथ मैं ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून जितना धनिया पाउडर। और अब अपने को इसमें नमक डालना है। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर ये वन टीस्पून डाला है। अब इसको अपन गैस पे रख देते हैं और इसमें उबाल आने देते हैं। Jain sambar बना रहे हैं तो बिना प्याज, लहसुन और आलू के चाहिए। तो मैंने एक लौकी का टुकड़ा लिया और इस तरीके से चॉप कर लिया और टमाटर लिए, इनको मैंने छील लिया और बीच में से इस तरीके से कट लगा लिया ताकि बॉईल होने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। और दाल में भी अपने उबाल आ चुका। अब बहुत ज़रूरी टिप यहाँ पर, ये ऊपर देख सकते हैं इस तरीके से जाग आते हैं। कोई भी दाल बॉईल करते हैं तो इस तरीके के जाग आते हैं, इनको आपको हटाना होता है। इससे क्या होता है, ये जाग अपनी बॉडी में जाके यूरिक एसिड बढ़ाता है और जब अपनी बॉडी में यूरिक एसिड बढ़ता है तो अपने जॉइंट्स में पेन होता है, इसलिए ये आप जाग ज़रूर निकालें। और जो अपने टमाटर और लौकी को सुधार के रखा है ये दाल में डाल देते हैं।
और एक बार वापस इसमें अच्छे से बॉईल आने देते हैं। और बॉईल आ चुका है। अब इसके कुकर का ढक्कन लगाकर लो टू मीडियम पे अपने को दो सीटी लेनी है। आपके समय कम ज़्यादा लग सकता है, तो दो सीटी के बाद आप चेक कर लें। अब अपन दाल का तड़का तैयार कर लेते हैं। एक बर्तन में मैंने दो टेबल स्पून जितना घी लिया है। एक वीडियो मेरे से स्किप हो गया, सॉरी। जब ये घी गर्म हो गया तो मैंने वन टीस्पून राई डाली और वन एट टी स्पून हींग और एक बे लीफ और एक हरी मिर्च मैंने बारीक चॉप करके इसमें डाला है। अब गैस की फ्लेम एकदम लो पे रखें। इसमें मसाला ऐड कर देते हैं। वन एट टी स्पून हल्दी और हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर और हाफ टी स्पून ही मैं यहाँ पर धनिया पाउडर डाल रही हूँ। हल्दी और धनिया दाल बॉईल करते समय भी अपन ने डाला है, इसलिए अभी मैं इसमें थोड़ा थोड़ा ही डाल रही हूँ। एक बार मसालों को अच्छे से घी में मिक्स कर लेते हैं। इससे मसाले तो रोस्ट होंगे बट sambar में कलर भी बहुत अच्छा आएगा। और मैंने इमली का पल्प जो कि अच्छे से छान कर एक कप जितना मेरे ये तैयार हुआ ये डाल देते हैं। और sambar अपना और टेस्टी बने, थोड़ा सा इसमें मीठा ऐड करते हैं। मैं यहाँ पर ये गुड़ डाल रही हूँ, ये टोटली ऑप्शनल, आप चाहे तो डालें वरना स्किप कर सकते हैं। और sambar बना रहे हैं तो sambar मसाला तो ज़रूरी है, तो ये होममेड sambar मसाला, इसकी रेसिपी अगर आपको चाहिए तो कमेंट करके बताएँ, मैं ज़रूर से इसकी रेसिपी अपलोड करूँगी। और दो टीस्पून जितना मैंने यहाँ पर ये sambar मसाला डाला, इसको भी एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये अपना तड़का तैयार हो चुका है और दाल भी अच्छे से बॉईल हो चुकी है। देख सकते टमाटर बहुत अच्छे से कुक हो गया और लौकी भी अच्छे से कुक हो चुकी है। अब दाल को एक बार अच्छे से गोट लेते हैं। तो दही मथने की ये जर्नी होती है, उससे आप अच्छे से इसको दाल को मथ लें ताकि टमाटर और लौकी के जो पीस है वो बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाए। अब मैं इसके अंदर एक कप जितना पानी डाल रही हूँ। आप जैसी कंसिस्टेंसी दाल की पसंद करते हैं उस हिसाब से पानी ऐड करें। अब इस दाल को उबालने के लिए रख देते हैं और अपना तड़का भी बिल्कुल तैयार हो चुका है और दाल में उबाल आ चुका है। अब जो अपन ने sambar का तड़का तैयार करके रखा है बॉयल दाल, उसके अंदर डालकर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। एक टिप है यहाँ पर, अगर आप दाल को तड़के में डालते हैं उससे पहले दाल को अच्छे से उबाल लें, उसके बाद डालेंगे तो दाल का कलर एक जैसा रहेगा और बहुत ही अच्छा दिखेगा। अब मैंने sambar में ऊपर से बारीक चॉप धनिया डाला है। बस ये अपना Jain sambar भी तैयार हो चुका है। अब आप idli sambar गर्मा गर्म डिनर, लंच या ब्रेकफास्ट कभी भी खाएं, बहुत ही इजी और झटपट तैयार होने वाली है। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आती है तो लाइक, शेयर और कमेंट करके बताएं। और Pragya's kitchen को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल भी नहीं भूलें, वरना क्या होगा, मेरी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास नहीं पहुंचेगी। Thanks for watching. मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।